किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में हम धान की खेती के बारे में बात करेंगे। धान की फसल में आखिरी यूरिया कब देना चाहिए, आखिरी यूरिया देने का सही समय कौन सा होता है, यूरिया के साथ हम किन चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं, यूरिया का प्रयोग करने से धान की पैदावार को हम कैसे बढ़ा सकते हैं, धान में यूरिया डालने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। किसान भाइयों, वैसे तो यूरिया का प्रयोग अधिकतर किसान भाई धान की फसल में करते हैं। सभी किसानों को पता भी है कि धान में यूरिया कब देना चाहिए, कितनी मात्रा लेनी चाहिए। लेकिन मेरा वीडियो बनाने का मकसद उन्हीं किसान भाइयों तक जानकारी पहुंचाना है जो धान की खेती पहली बार कर रहे हैं या उन्हें पता नहीं है कि धान की फसल में यूरिया का प्रयोग कब कितनी बार होता है और आखिरी यूरिया कब देना चाहिए। इस वीडियो को आप पूरा देखिए, पसंद आने पर लाइक कर दीजिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। किसान भाइयों, धान की फसल एक लंबी अवधि वाली फसल है, जिस कारण धान के खेत में नाइट्रोजन की कमी साफ नजर आती है। इसलिए किसान भाई धान में दो या तीन बार भी यूरिया का प्रयोग करते हैं। धान में आखिरी यूरिया के प्रयोग के बारे में बात करें तो धान में बालियां आने से पहले यानी कि धान की गबोट अवस्था से पहले पहले ही आपको यूरिया का प्रयोग कर लेना चाहिए। यूरिया में मौजूद नाइट्रोजन एक प्रकार से पौधे की ग्रोथ को बढ़ाती है, पौधे से पीलापन को दूर करती है, पौधे की जड़ों को अच्छे से ग्रो करती है, जिससे धान में फुटाव ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले, ज़्यादा से ज़्यादा टेलरिंग देखने को मिलती है। किसान भाइयों, धान में आखिरी यूरिया देने का समय गबोट अवस्था से पहले पहले का होता है, यानी कि धान की रोपाई के बाद कम से कम 45 दिन के मध्य आप यूरिया का प्रयोग कर लीजिए। बहुत से किसान भाई गबोट अवस्था या बालें आने के बाद यूरिया देते हैं, यूरिया का उन्हें ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिल पाता है। नाइट्रोजन की अधिकता के कारण धान की फसल की ऊंचाई वृद्धि हो जाती है, जिससे फल फूल अच्छे से नहीं आते हैं, बालें अच्छे से विकसित नहीं हो पाती है और पैदावार कम निकलती है। अगर आप यूरिया का सौ फीसदी रिजल्ट लेना चाहते हैं तो यूरिया का प्रयोग आप धान की गबोट अवस्था से पहले पहले ही कर सकते हैं। आप दो या तीन भागों में यूरिया का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। अब बात करते हैं कि धान में आखिरी यूरिया हम जब दे रहे हैं तो उस समय हमें कौन सा खाद डालना चाहिए। किसान भाइयों, यह आपके ऊपर निर्भर करता है। अगर आपके धान की फसल कमज़ोर है, फसल में पीलापन है, तो यूरिया के साथ आप अच्छे से कीटनाशक का प्रयोग भी कर सकते हैं, जो दानेदार फॉर्म में आता है। कई प्रकार के कीटनाशक आते हैं, हमारे चैनल पर आपको वीडियो भी मिल जाएंगे, तो उनको देखकर आप धान में कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी फसल कमज़ोर है तो आप ग्रोथ प्रमोटर दे सकते हैं, जिंक और सल्फर का प्रयोग भी कर सकते हैं। इसके अलावा भी ह्यूमिक एसिड का प्रयोग भी आप कर सकते हैं अगर जड़ें कमज़ोर है तो। इसके अलावा आप पोटास को मिलाकर भी दे सकते हैं आखिरी यूरिया के समय। इसके अलावा ज़्यादा खादों की ज़रूरत नहीं होती है तो आप इन खादों को यूरिया के साथ मिलाकर दे सकते हैं। अगर आपने पहले दे दिए हैं तो दोबारा ना डालें। इस प्रकार से आप धान में आखिरी यूरिया दे सकते हैं और धान की खेती से अधिक उत्पादन, ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। जानकारी अगर पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।